हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Engineeringatmoment चैनल पे। इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे ROHS compliance के बारे में, तो बने रहें Engineeringatmoment चैनल पर। दोस्तों, ROHS compliance का मतलब है रेस्ट्रिक्शन ऑफ हजार्डस सब्सटेंसेस, यानी जो भी हानिकारक सब्सटेंस हैं उनको रोकने के लिए ये कंप्लायंस बनाया गया है, हजार्डस सब्सटेंसेस का रिस्ट्रिक्शन। ये डायरेक्टिव दो हज़ार दो slash ninety five slash E C है। इसमें क्या है कि हजार्डस सब्सटेंसेस जो कि इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स में होते हैं उसके रिस्ट्रिक्शंस की बात हुई है। ये डायरेक्टिव फरवरी 2003 में यूरोपियन यूनियन द्वारा अडॉप्ट किया गया था। इसका गोल होता है फ्रेंड्स एनवायरनमेंट और हेल्थ पे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस की वजह से जो हजार्डस सब्सटेंस हैं उनके इम्पैक्ट को रिड्यूस करना। तो ROHS का डायरेक्टिव जो है उसका मेन फोकस है इन्वायरमेंट पे हजार्डस सब्सटेंसेस के इम्पैक्ट को रिड्यूस करना, और ये जो सब्सटेंसेस हैं उनको कम्प्लीटली एक्सक्लूड यानी कम्प्लीटली हटाता नहीं है, उसका कुछ परसेंटेज होता है हजार्डस सब्सटेंसेस का, उस परसेंटेज के अंदर है अगर आपका प्रोडक्ट तो वो ROHS compliant है, अगर उस परसेंटेज से ज़्यादा है तो वो हजार्डस है हमारे एनवायरनमेंट और हेल्थ के लिए, वो, वो नॉन ROHS product हो जाता है। फ्रेंड्स, बहुत सारी कंट्रीज़ ROHS compliant होती हैं। वैसे बेसिकली यूरोपियन कंट्रीज़ तो ROHS compliant होती हैं, उसके अलावा कई सारी कंट्रीज़ हैं जैसे यूएसए, कैलिफोर्निया है, चाइना है, जापान है, ताइवान है, कोरिया है, नॉर्वे है, इंडिया है, सिंगापुर है, यूएई है, टर्की है, रशिया है, ब्राज़ील है एंड यूरोप तो है ही। इसके चार स्टेप्स होते हैं फ्रेंड्स। पहली तो टेस्टिंग होती है, इसमें लैब में डिफरेंट सब्सटेंसेस की टेस्टिंग होती है केमिकल्स से और डिफरेंट इक्विपमेंट से। दूसरा होता है प्रोसेस ऑडिट, इसमें जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है उसका ऑडिट किया जाता है और ये देखा जाता है कि वो जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है उसमें ROHS के नॉर्म्स को फॉलो किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है। फिर डॉक्यूमेंट का रिव्यू होता है, जैसे बिल ऑफ मटेरियल हो गए, हमारी लैब रिपोर्ट्स हो गई, सबका रिव्यू किया जाता है और ये देखा जाता है कि ये सारे डॉक्यूमेंट्स ROHS से रिलेटेड हैं और उसके थ्रू उसके लिए डिज़ाइंड है कि नहीं है, और ये ROHS के नॉर्म्स को इम्प्लीमेंट करा रहे हैं कि नहीं करा रहे हैं। जब ये सारी चीज़ें फॉलो हो जाती हैं और ये कंफर्म हो जाता है कि प्रोसेस, टेस्ट और डॉक्यूमेंट्स ROHS compliant हो गए हैं, तो उसके बाद एक सर्टिफिकेट यूज इशू होता है ROHS COMPLIANCE का, वो फोर्थ स्टेप हो जाता है। तो फ्रेंड्स जो है पैरामीटर्स जो ROHS में चेक किए जाते हैं, जो सब्सटेंस, वो है पहला तो कैडमियम है, दूसरा लेड है, तीसरा मरकरी है, चौथा हेक्सावेलेंट क्रोमियम है, पांचवा है पॉली पॉलीब्रोमिनेटेड डाइफिनाइल PBB, और उसके बाद है पॉलीब्रोमिनेटेड डाइफिनाइल ईथर्स PBDE, फिर उसके बाद है बिस फेथलेट DEHP, फिर उसके बाद है बेंजाइल ब्यूटाइल फेथलेट, उसके बाद है di butyl phthalate and last है डाई आइसोस ब्यूटाइल फेथलेट। जो दोस्तों नॉन ROHS पार्ट होते हैं, यानी कि जो ROHS compliant नहीं होते हैं, उसमें इन सब्सटेंसेस की मात्रा ज़्यादा होती है। तो उससे होता क्या है दोस्तों, वो हजार्डस होते हैं। तो जहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग हुई है उनकी, वहाँ पे वर्कर्स की हेल्थ को कहीं ना कहीं वो अफेक्ट करते हैं। वैसे तो हर वर्कर्स सेफ्टी नॉर्म्स को फॉलो करते हैं, फिर भी वो जो है अफेक्ट कर सकते हैं। फिर जहाँ पे पैकेजिंग होती है तो पैकेजर्स को अफेक्ट कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद जो यूज़र है उसको तो पता ही नहीं होगा कि ये ROHS compliant नहीं है, क्योंकि इतनी नॉलेज होती नहीं यूज़र्स को, और वो उसे कैसे यूज़ करना है नहीं समझ पाते हैं, कहीं ना कहीं उन्हें अफेक्ट हो सकता है। फिर जब यूज़र ने यूज़ कर लिया प्रोडक्ट को, वो टूट गया, ख़राब हो गया, जब उसकी एज हो गई, तो वो या तो लैंडफिल हो जाता है या फिर वो रिसाइकलर्स के पास जाता है। तो रिसाइकलिंग प्लांट में वर्कर्स को अफेक्ट कर सकता है, और लैंडफिल में हो गया तो फिर वो हमारे सी वाटर या ओशन वाटर में मिलेंगे, तो इन्वायरमेंट को अफेक्ट करते हैं, और पानी के साथ मिल जाते हैं, फिशेस को अफेक्ट करते हैं। तो कहीं ना कहीं नॉन ROHS पार्ट जो है हमें कहीं ना कहीं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अफेक्ट कर ही रहे हैं। इसलिए हमें कोशिश करनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा यही कोशिश होनी चाहिए कि नॉन ROHS पार्ट को ना परचेज़ किया जाए, या फिर हमें ROHS पार्ट के लिए ही जाना चाहिए, ये कोशिश रहनी चाहिए। दोस्तों आई होप आपको मेरा ये लेक्चर पसंद हुआ होगा और आपको इससे काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। तो बने रहें Engineeringatmoment चैनल पे, और तीन चीज़ें ना भूलें दोस्तों, इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना। Thank you.